IndianShareTips dot com में आपका स्वागत है और आज हम इस पे चर्चा करेंगे कि अदानी की फेलियर से भारत पे क्या असर पड़ता है। कई लोग बोलेंगे सानू की हमें क्या असर पड़ता है, की फ़र्क पैंदा है। सो इन सब सोच वालों को ये बता देना ज़रूरी है कि अदानी के फेलियर से पूरे भारत में फ़र्क पड़ता है और स्टॉक मार्केट में खासा फ़र्क पड़ता है। जो लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मैं बता देना चाहता हूं कि 2023 ईयर में आप लोग उतने रिटर्न्स की उम्मीद ना करें जो कि शायद आपको पुराने समय में मिला होगा। 2023 ईयर इन्वेस्टमेंट के लिए स्टॉक मार्केट में आपको ज़्यादा रिटर्न नहीं देगा, इसलिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट में 2023 में ना करिएगा, क्योंकि एक रिपोर्ट के मुताबिक 2023 में भी मार्केट का बॉटम हो सकता है इंडिया के लिए। दूसरी बात ये ध्यान रखिए, जैसा कि ये रिपोर्ट आपके सामने पेश की है कि पावर ट्रेडिंग कॉरपोरेशन में उसने बिडिंग करना था अदानी ने, वो उन्होंने कैंसिल कर दिया है। एक उन्होंने कोल माइन खरीदनी थी, वो कैंसिल कर दी है। सो इन सब कारणों से क्या होता है कि अब वो अपना एक्सपेंशन प्लान भी होल्ड पर अगले दो साल के लिए डाल रहे हैं। तो इसका ये कारण है कि भारत जो कि एक गतिशीलता से आगे बढ़ रहा था, अब वो थोड़ा सा सहम गया है, थोड़ा सा रुक गया है। तो आप इस चीज़ को सोच विचार करके अपने इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट में डालिएगा। अगर आपने स्टॉक मार्केट में कुछ करना है 2023 में तो सिर्फ इंट्राडे करें, अपना प्रॉफिट लें और मूव आउट कर लें। इंट्राडे के लिए सबसे अच्छा bankniftyoption है, क्योंकि इसमें आप कम कैपिटल 5000 से 10000 की कैपिटल के साथ आप रोज़ाना अप टू 30% तक का मुनाफा कमा सकते हैं। कौन सा बिजनेस आपको इतना प्रॉफिट दे सकता है? बशर्ते कोई भी बिजनेस नहीं दे सकता। bankniftyoption सबसे अच्छा माध्यम है कम कैपिटल के साथ रोज़ाना अच्छा मुनाफा कमाने के लिए। कृपा करके अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को दबाएं और अपने फ्रेंड्स और कोलीग्स को शेयर करें।